film इंडस्ट्री में जब दिल के साफ एक्टर्स की बात होती है तो उसमें sholay के gabbar यानी कि amjad khan साहब का नाम भी शामिल है। बेहतरीन काम किया और बहुत ही अच्छे इंसान थे। जितनों की मदद कर सकते थे की, जितनों को काम दिलवा सकते थे दिलवाया, जितनों को पैसे उधार दे सकते थे दिए, जितनों के लिए free में कम पैसों में काम कर सकते थे किया। लेकिन जब उनके परिवार को जरूरत पड़ी तो कोई भी सामने नहीं आया। ये बात बताई थी amjad khan के बेटे ने एक इंटरव्यू में। amjad khan के बेटे Shadaab Khan ने बताया कि उनके पिता की 1992 में हार्ट अटैक से डेथ हो गई थी, लेकिन उससे पहले जब वो बीमार थे तब कई लोग उनसे मिलने आते थे। उनके मार्केट से एक करोड़ तेईस लाख रुपए उधार थे। वो सभी लोग घर पर आते थे और विश्वास दिलाकर कहते थे कि हम तुम्हारे पैसे लौटा देंगे, हमारे घर की चाबी तुम रख लो, हम जल्द ही कोशिश कर रहे हैं। या फिर कोई अपनी मजबूरी बताता था कि अभी भी मैं प्रॉब्लम में हूँ इसीलिए पैसा नहीं चुका पा रहा हूँ। इस तरह की बातें होती थी। 1992 में amjad khan साहब की डेथ हो गई। परिवार एकदम फाइनेंशियल क्रंच में आ गया, पैसे नहीं थे घर चलाने के। शादाब ने बताया कि वो जो लोग जिनसे मेरे पिता पैसे मांगते थे उनमें से एक शख्स भी सामने नहीं आया और ना ही पैसे लौटाए। घर की चाबियां रखना तो दूर की बात। कुछ एक लोग थे जिन्होंने पैसे लौटाए, अदरवाइज कोई भी नहीं आया हमारी मदद करने के लिए। हाँ, एक Underworld का Don था, उसने दुबई से कॉल करके कहा था कि हम तुम्हारे पिता के जितने भी पैसे हैं लौटा देंगे, तुम्हारी लाइफ सेट हो जाएगी। लेकिन तब शादाब की मदर ने इस Underworld गैंगस्टर से मदद लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि शादाब का कहना था कि अगर उनके पिता amjad khan जिंदा होते तो वो भी इस तरह की हेल्प कभी किसी गैंगस्टर जैसे आदमी से नहीं लेते। उन्होंने जिंदगी भर मेहनत से खाया है, कमाया है, इस तरह का पैसा वो कभी नहीं लेते। इसीलिए पैसे नहीं होते हुए भी उन्होंने वो मदद नहीं ली और उन्हें फाइनेंशियल स्ट्रगल देखना पड़ा लंबे समय तक।